सोना उगलने वाली नदी, जहाँ जाल फेंकने पर मछलियां नहीं निकलता है सोना। चौंक गए ना? जी हां, यह सत्य है और यह नदी हमारे देश भारत में है। आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा, लेकिन यह सत्य है और यह नदी सोना आज से नहीं बल्कि सदियों से उगल रही है और इससे हजारों परिवार पलते हैं। इस नदी में मछलियां तो मिली ही नहीं हैं, यहाँ मिलता है सिर्फ सोना। भारत को प्राचीन काल में सोने की चिड़िया यूं ही नहीं कहा जाता था। जब इस देश के पानी में भी सोना निकले तो इसे सोने की चिड़िया नहीं तो और क्या कहोगे। भारत की भूमि को वीरों की भूमि और अन्य कई उपाधियों से नवाजा गया है। वैसे तो इस संसार के रहस्य का सही पता आज दिन तक नहीं लग पाया और धीरे धीरे इस संसार के रहस्यों के बारे में पर्दा समय समय पर उठता रहा है, लेकिन कुछ ऐसे अनसुलझे पहलुओं के बारे में जानकारी मिले तो वह रोचक लगती है। वैसे तो भारत में कहीं ना कहीं आज भी ऐसे चमत्कार होते रहते हैं जिनको जानकर आप दांतों तले उंगली जरूर दबा लेंगे। कई बार तो ऐसे चमत्कार होते हैं भारत में कि जिसे विज्ञान भी चुनौती नहीं दे सकता। आज हम आपको ऐसे ही चमत्कार के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप एक बार तो सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। ऐसा कुछ ही है जहां एक ऐसी नदी जो सोना उगलती है। इस बात को सुनकर तो कई लोग हैरान हो जाते हैं, तो कई लोग परेशान और कई लोग इस खबर को फेक बताते हैं, लेकिन जो हकीकत है वह यही है कि यह नदी सोना उगलती है। आपको बता दें कि भारत नदियों का देश है। यहाँ कई नदियां हैं जो हमारी आस्था, श्रद्धा और विश्वास की द्योतक हैं। देश की इन नदियों से जहां हमें पीने के लिए पानी मिलता है, वहीं यहाँ खेती के साथ अन्य कई आवश्यकताओं की पूर्ति यहाँ की नदियां करती हैं। अब आपको बता रहे हैं झारखंड के रत्नागर्भ क्षेत्र में निकलने वाली स्वर्ण रेखा नदी भी एक ऐसा ही चमत्कार यहाँ पर होता है। यहाँ के आदिवासियों ने इस नदी का नाम नंदा रखा है। यहाँ के लोग कहते हैं कि इस नदी के जल में सोने के कण विद्यमान हैं और आदिवासी लोग इसकी यानी नदी के तल में से सोना छान छान कर सोने के कणों को इकट्ठा करते रहते हैं। बाजार में सोने का व्यापार करने वालों को बेच देते हैं। यहाँ के आदिवासी लोगों का जीवन यापन ऐसे ही चलता है और यहाँ के लोग इस बात से खुश भी हैं। सचमुच भारत का देश अजीब चमत्कारों से भरा पड़ा है, बस जरूरत है तो खोजने की। बता दें कि इसके पीछे एक बहुत बड़ा राज है जिसे यहाँ की एक नदी ने अपने भीतर समेटा हुआ है। झारखंड की राजधानी रांची से करीब 15 किलोमीटर दूर पर एक रत्नागर्भा, यह एक आदिवासी क्षेत्र है। यहाँ से स्वर्ण रेखा नाम की नदी बाहर निकलती है। ये कोई आम नदी नहीं है। इस इकलौती नदी में सोने का इतना भंडार समाया हुआ है कि जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं। कहा जाता है कि इस नदी में सोने के कण पाए जाते हैं जिसके इसका नाम स्वर्ण रेखा पड़ा है और यहाँ के आदिवासी दिन रात इन कणों को इकट्ठा करते रहते हैं और स्थानीय व्यापारियों को बेचकर रोजी रोटी कमाते हैं। इस नदी की रेत से निकलने वाले सोने के कणों का अपना ही एक रहस्य है।
इस रहस्य का पता अभी तक कोई नहीं लगा पाया है। आशा करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।